वो दिसके दिन में नहीं हुआ तो रात में आ करके जो यहाँ पर कौन कर रहा हूँ यहाँ की अपूर रूप से जबाबदारी है कि रात में वर्ट नहीं होना चाहिए अगर होगा आयुश्यल अपिने प्लान के लिए हरपूर से रिफारी थाना वाले स्ट्रक को बंद करके डायवर्शन करना चाहती है वहीं गुरामिनों को कहना है कि रास्ता ब्लाक होचाने से आसपास के कई गाउं का अब अगवन ठप होचाएगा जिससे लूम को आने जहन में परिसानि कुमार एवं राजित की किसान परकोष्ट अधिक थिससान कुमार कॉंग्रेस के नेता और ग्रामिन मौजूद है इस दौरान राजित की किसान परकोष्ट अधिक थिससान कुमार ने क्या खाहत देखे इस खास रिपोर्ट में बेन्पी नियूस्ट के लिए शिवाम कुमार की रिपॉर्ट सब्सक्राइब कर दिया है इस लड़के कर दीन है आप मान लेजागी ठीक है यहां पर खराबा कर दीन साब आपको इन इफ्वनमेशन किया लेकर गया अज़े अवक्यों एक्सम लिए इंता बाल गए ले लेती हमान वेलाद्न अगत। प्रही बाद जया था? यहाद खात प्रही अपना जटो जहादय खात करें पीज़न को फिर्ट के रख़ती है और मेट्रोलियम मिनिस्टर को भी हमने उनके भी इमेल आईडी पर अप्लिकेशन दे रखा है और यह थी पेरोकार्णिस रही विवादित है इस रास्ते को भिरने का लिवाइंडी जो है कोशिश के दिन में नहीं हुआ तो रात में आ करके जो यहाँ पर काम कर रहा है तो मैं आए फरिवादी द्रण कर simpl अगर नहीं मने लिगा परसाइसं तौ यहाँ आतमता करेनेगा बिल्कुल कशना मुँट नहीं हम लोगाते पनादी तो बिलकुल कि महाँ पराजियो तो ज साल नहीं हम लोग ऐस तो लेकानशन ईंट सर्दीज चाल इसोहिए परनेगा बच्चे जो रोड में इसका घर है बच्चा है यह भनी परदुर्शन से बच्चे पढ़ने लिखने वाले पर पाएंगे वह भनी परदुर्शन में और जो यह वीमारी धुआं से गारी का फैलेगा रोड पे बच्चा खेल राकर दब के मर या तो रिफाइंडी का ही नी पै आज से कई 70 साल पहले से जब रिफाइंडी बनी है तब से वो रास्ता जो है भी हट से होते हुए महना नूरपूर होते हुए समोरा होते हुए रिफाइंडी गेट होते हुए के सावे गोविनपूर हैरपूर को टच करते हुए नह 21 पर मिलती है और यह रोड एक ऐसा विक वाले लोग उसका इस्तेमाल करते हैं। छंद सी लोगों के कुछ wus पती लोगों के सी कुछ करन रास्ता- और लेकिन मेना को ऊपनी रांथा और हमको जुस्पार्दि के आ तो वह सकता हैं। आज हो सकता है रिफांडि जिस रास्ते को पर्मानेंट बंद करना चाहती है वो जब रास्ता बंद हो जाएगा तो समझिये कम से कम लाखों लोग वहां से परभावित होंगे क्योंकि किसी को हैरपूर से बीहट जाना है या केसावय गाउवाले को थाना जाना है पोस्ट ओफिस जाना है या डॉक्टर बैट के पास जाना है यही एक रास्ता है जहां पर आप मतलब जल्दी पहुंच सकते हैं अब अगर माली जे रिफाइंडी के मैडम को रिफाइंडी ओफिस जाना है उनको कहें बीहट होकर के घुम के आईए तो उनको क्या वो जाएंगे अगर डियम साहब को बोल दें कि आप पूरे बेवुसाय का परकरमा करकर के अपने कारियाले में आईए तो क्या वो जाएंगे नहीं जा सकते हर आदमी सोट रास्ता क्यार करता है और वो रास्ता तो बिगत 60-70 वरसों से चली आ रही है बनी हुई है तो रिफाइंडी अपनी परवंदक अपनी मनमानी कर रहा है इसके कल रात में भी वो चोरी छीपे आ करके ठीकेदार जो है वहाँ पर अपना काम शुरू किया था ग्रामीनों को पता चला तो सारे परवंदक अपनी है परवंदक अपनी होगा उन्होंने अपने वडिये पदा अधिकारी को भी सुचना दी फोन से उसके बाद कल ही रात में बरवंदके जो है स्टीयो साब बीडियो साहब और सदर स्टीयो साहब से बात हुई तो स्टीयो साहब ने आज हमें हम सब को बुलाया था तो हम सब आज मिले स्टीयो साहब से उन्होंने हमें अस्वासन दिया है हम लोग स्कॉट पर जाएंगे और वहां पर एक मतलब जो मीटिंग होती है पूरे समाज को ले करके उसमें के रिफाइंडी के भी तरफ से रहेंगे और बैठ करके उसका निशकर्स निकालेंगे जब तक कोई निशकर्स नहीं निकलता है तब तक वहां पर रिफाइंडी को आदेस दिया गया कोई भी काम कंस्ट्रक्शन का नहीं होगा और हमने SDM सर को बता भी दिया है हम सबने कि अगर वहां पर चोड़ी चीपे इस तरह का कोई भी काम होता है और अगर उसको विरोध करने पर किसी परकार का बवाल या किसी परकार का हाथसा होता है दुर घटना होती है उसके रूप उसमें पुन रूप से जिम्मेदार रिफाइंडी के ED होंगे और जिला पर सासा है जहां पर ये कितने घर होने है लगबग वहां पर हचारों गउओं पंदरा बीस गउओं और वहां पर लाखों की आवादी है और वहां पर लाखों की आवादी है वही एक मेन सड़क है इन्हों ने क्या किया है अपनी दिमाग का इस्तेमाल करके किसाब एक गउओं के ही बॉंडरी बॉल से रोड का थोड़ा सा चोड़ी करन कर दिया है जो कि आपको बता दू उससे चोड़ी करन कर दिया जिसमें कि दो बड़ी गारियां एक साथ कभी भी क्रॉस नहीं कर सकती है एक बात दूसरी बात को गाउं है गाउं रोड पे ही घर बसे हुए गरीब गुरुवों के भी घर बसे हुए है मतलब मान लीजे जो कभी भी हाथसा हो सकता है गरीब आदमी है धारी मजदूरी पे कम करता है सुवह सभी कम पे निकल जाएंगे बच्चे रोड पे आ गए वो बड़ी बड़ी हाईवा पॉकलेंट जैसी भी चलेगा बच्चे दब के मर जाएंगे कुछ हो जाएगा तो क्य पूरी यह सही नहीं है और अगर वो अपनी मनमानी करेंगे तो हम लोग अपनी मनमानी नहीं करने देंगे उनकी मनमानी नहीं चलने देंगे हम लोग इसका पूरा भिरोद करेंगे आज हमारे सर्व दल यह बैठक थी और बैठक में सभी दल के परखंड़ा ध्यक्च से ले और स्टीम साव ने बहुत ही अच्छा उपना फुजाव दिया है वहाई पहले हम लोग पूरे समाज के तौर पर मेटिंग करेंगे वहाँ पर इफाइंडी के अधिकारियों के साथ में और समाज के लोग के साथ जब तक कोई निश्कर्स नहीं निकलता है तब तक वहाँ के सब्सक्राइब कर नहीं चलेगा क्याना निस्वान फुमार सिंग्ग राष्ट्य जनता अदल जिला ध्यक्ष किसान पर कोश्ट बेवुश्राइब